जब मैंने इस एनिमे सीरीज के तेरह एपिसोड्स देख लिए तो एक मैंने वीडियो बनाई थी, उस वीडियो में मैंने कह दिया था कि भैया इसका फर्स्ट सीजन खत्म हो गया है, तो मैंने बिना सर्च किए वो बात बोल दी। भाई ये अपन की मिस्टेक है, पैसे छापने की इतनी ज्यादा जल्दी थी कि वीडियो मैंने बनाकर अपलोड भी कर दी। तो खैर जब तक ये वीडियो बना रहा हूं इसके बीस एपिसोड्स आ चुके हैं और भी एपिसोड्स आने वाले हैं, यानी फर्स्ट सीजन अभी चल रहा है। तो आज की इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं platinum end anime series के बारे में। थोड़ा बहुत आप लोगों को इसकी कहानी के बारे में बता देते हैं, बट स्पेशली इस वीडियो के अंदर मुझे बात करनी है इसके बीसवें एपिसोड के बारे में। मुझे बहुत ज्यादा वो पसंद आया है, तो थोड़ा बहुत कहानी के बारे में आपको परिचित करा देते हैं कि भगवान जो है वो धरती के ऊपर तेरह angels को भेजा भेजता है और कहता है कि तेरह इंसानों को तुम्हें चुनना है जो भगवान बन सके, क्योंकि जो ऑलरेडी जो भगवान है वो अब रिटायर होने वाले हैं। कहते हैं भैया अब मैंने बहुत काम कर लिया है, अब अपनी अपना टाइम आ चुका है कि रिटायर होए, अब नया भगवान जो है वो लाया जाए। अब यहां पर तेरह angels को एक तरीके से इनका रैंक डिसाइड होता है, कोई फर्स्ट रैंक पे है, कोई स्पेशल रैंक के ऊपर है, और इनके रैंक के हिसाब से ही इनके पास पावर होती है। और ये जिस जिस इंसान को चुनती हैं, अपने अपने इंसान को, यानी जिस व्यक्ति को ये चुनती हैं या लड़की को जिसको भी चुनती हैं, तो उनको अपने रैंक के हिसाब से पावर दे सकती हैं ये angels. अब इससे ज्यादा जो जानना है तो मैंने एक अलग से जो वीडियो बना रखी थी जब इसके तेरह एपिसोड्स देखे थे, तो वहां पर जाके वो वीडियो देख लेना, थोड़े बहुत व्यूज उस पर बढ़ा देना। यहां पर इसके बाद बात करेंगे कि तेरह एपिसोड्स के बाद क्या होता है। देखिए जब मैंने इस एनिमे सीरीज को देखना शुरू किया था तो एक डार्क फीलिंग आई थी, मतलब डार्क सीरीज मुझे लगी थी। ऑब्वियसली है ये भी, फर्स्ट सीजन फर्स्ट एपिसोड देखोगे तब आपको वैसी फीलिंग आ जाएगी कि भैया ये जो सीरीज है वो डार्क होने वाली है आने वाले टाइम में भी। लेकिन तेरह एपिसोड के बाद जैसा यहां पर देखने को मिलता है कि एक व्यक्ति जो भगवान बनने का उम्मीदवार बना हुआ है, उसको उसके दिमाग में ये आता है कि जितने भी जो बारह उम्मीदवार और हैं उनको खत्म कर दिया जाए और खुद ही भगवान बन जाए। तो ये तेरह एपिसोड की कहानी होती है। उसके बाद क्या होता है, उस इंसान का क्या होता है, जब आप ये एनिमे सीरीज देखोगे तो आपको पता चल जाएगा। थोड़ा बहुत स्पॉइलर हो सकता है इस वीडियो के अंदर, तो मैं वार्निंग मुझे स्टार्टिंग में देनी थी, लेकिन अभी बीच में दूं क्योंकि अभी तक मैंने कोई स्पॉइलर दिया नहीं है। तो तेरह एपिसोड के बाद कुछ चीजें घटनी शुरू होती हैं, तब मेरे दिमाग में आता है यार अब क्या नया दिखाने वाले हो। लेकिन जब एपिसोड ट्वेंटी पे पहुंचे हैं तो एक तरीके से समझो कि बीसवें एपिसोड से पहले पहले जितनी भी कहानी दिखाई गई थी इस सीरीज की, बीसवें एपिसोड के बाद वो एक सौ अस्सी डिग्री का टर्न ले लेती है। भाई साहब इस साइड चल रही थी, समझो अब वो इस साइड चलने लगी। इतनी कहानी के अंदर चेंज आ जाता है। जैसा हमें अब तक दिखाया जा रहा था कि भगवान ने तेरह angels को तेरह इंसानों को चुनने के लिए भेज रखा है, एक्चुअल में यहां पर जब लास्ट कैंडिडेट सामने आता है जो भगवान बनने का उम्मीदवार होता है, वो अपनी एक नई कहानी या फिर एक जो इस थ्योरी को अलग तरीके से इंटरप्रेट करते हैं कि देखो भगवान जो है अब वो खत्म हो रहा है, जैसा इस एनिमे सीरीज में दिखाया गया उसकी पावर्स खत्म हो रही हैं। एक्चुअल में भगवान को पावर जो है वो इंसान जब प्रेयर करते हैं तब उससे मिलती है, और यहां पर अब इंसानों ने प्रेयर करनी छोड़ दी है, भगवान के अंदर विश्वास करना छोड़ दिया है। जब उसके सामने परेशानी आती है इंसान के सामने, तो वो अपनी परेशानी को सुलझाने की कोशिश करता है, ना कि प्रेयर करता है।
साथ ही साथ अगर उससे कोई गलती हो जाती है तो उसके लिए वो भुगतान करता है, ना कि भगवान से कोई माफी मांगता है, जिसके चलते भगवान का अब धीरे धीरे अस्तित्व खतरे में आ रहा है, उसकी पावर खत्म हो रही है और अब वो मतलब कि कह सकते हैं कि भगवान जब जाने वाले हैं, तो ऐसा इस सीरीज के अंदर देखने को हमें मिलता है। और ये जो है एक जो उम्मीदवार है वो जब सामने आता है वो अपनी एक इस तरीके की कहानी को इंटरप्रेट करने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा इसमें कुछ और बातें भी बोली जाती हैं। एक तरीके से थर्टींथ एपिसोड के बाद जो विचारों की लड़ाई हमें देखने को मिलती है, इस सीरीज को और ज्यादा इंटरेस्टिंग बना देती है। मुझे काफी ज्यादा पसंद आई जब ये इंटरप्रेट करने की कोशिश कर रहे थे एक्चुअल में यहां पर क्या होने वाला है। तो ये जो डिटेलिंग की जाती है ना इस एनिमे सीरीज के अंदर, वो वाकई में काफी ज्यादा जबरदस्त मुझे लगती है। और जैसे मैंने कहा कि फर्स्ट एपिसोड से जैसे मैंने इस सीरीज को देखा था, मुझे लगा था कि इसके अंदर इस तरीके की एंडिंग होने वाली है, लेकिन भाई साहब ये धीरे धीरे अपना रूप बदल रहे हैं और काफी ज्यादा डार्क होती जा रही है। फर्स्ट एपिसोड में थी, लेकिन बीसवें एपिसोड के अंदर तो ये और ज्यादा डार्क हो जाती है। जिस तरीके का विचारधारा हमारे सामने रखी जाती है, कितनी सच है कितनी झूठ है, किस तरीके के इस मतलब आगे क्या कहानी होने वाली है, तमाम सवाल दिमाग में उठ रहे हैं। खैर जब धीरे धीरे एपिसोड आएंगे वो सारे क्लियर हो जाएंगे, लेकिन मैं डेफिनेटली आप लोगों को रिकमेंडेड करना चाहूंगा कि आप ये एनिमे सीरीज देखना शुरू करें। आपको फाइटिंग से ज्यादा जैसे ये बात बोली जाएगी ना वो आपको काफी ज्यादा पसंद आने वाली है। हाँ, मैंने स्पॉइलर दिया है, लेकिन बावजूद इसके कुछ इसके काउंटर आर्ग्यूमेंट आते हैं और इस इंसान की सोच को कैसे बदला जाता है ये देखने वाली बात है और वाकई में काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। और जिन्होंने ये सीरीज देख रखी है या फिर कहेंगे वो अभी देख रहे हैं तो अपने विचारों को कमेंट सेक्शन में रख देना कि आप लोगों को कैसी लगी है और आपके क्या विचार हैं इस सीरीज को लेकर। और जिन्होंने नहीं देखी है तो एक बार जरूर ट्राई करना। एनिमेशन काफी अच्छे हैं, बैकग्राउंड साउंड काफी अच्छा है, कहानी जो दिखाई जा रही है वो भी काफी अच्छी हमारे सामने आ रही है। हाँ, स्टार्टिंग में इतनी ज्यादा इंटरेस्टिंग नहीं थी, लेकिन बीसवें एपिसोड में तो देखो, बीसवें एपिसोड में खासकर मुझे काफी ज्यादा पसंद आई है। आने वाले एपिसोड्स के अंदर ये और ज्यादा डार्क हो सकती है, ऐसा मुझे लग रहा है। शायद हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, ये तो एपिसोड पर ही छोड़ देते हैं। तो कमेंट कर देना जिन्होंने देख रखी है। तो बस आज के लिए इतना रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।